Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि engine के में यूज़ होने वाले piston और cylinder के arrangement में जो पिस्टन्स होते हैं उसके अलग-अलग types होते हैं। क्या आपको पता है? चार तरह के पिस्टन्स का इस्तेमाल किया जाता है इंजन्स में, और अगर आपको नहीं पता है तो इस वीडियो को देखने के बाद आप जान जाएंगे। इस वीडियो में उन चारों के नाम बताने वाला हूँ इमेज के साथ में। सबसे पहला टाइप है फ्लैट piston. जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, इसका सा-, ऊपर का जो सरफेस होता है वो फ्लैट होता है। दूसरा टाइप होता है डिस्क piston. जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं, ये डिस्क piston है। इसके ऊपर का हिस्सा जो होता है वो थोड़ा सा अंदर की तरफ दबा हुआ होता है, जबकि इसके कॉर्नर्स जो है थोड़े उठे हुए होते हैं। तीसरा टाइप है डोम piston. जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं, जैसे कि नाम से ही क्लियर है, डोम यानी कि इसके cylinder का ऊपर का जो हिस्सा होता है वो डोम के शेप का होता है, थोड़ा उभरा हुआ होता है, जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं। चौथा टाइप होता है रिसेस्ड piston. जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं, ये रिसेस्ड piston है। तो फ्रेंड्स, ये चार types के होते हैं piston जो कि engine cylinder arrangement में यूज़ किए जाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।